साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। साथियों आज की क्लास में हम एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे कंसर्निंग the live in relationship, जहां पर डिस्कस का मूड क्वेश्चन यह है कि क्या कोई married man मीन्स शादीशुदा मर्द किसी महिला के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह सकता है? क्या ऐसा रिश्ता लीगली वैलिड है? क्या ऐसे रिश्ते में यदि कोई थ्रेटनिंग मिल रही है या उनको ह्यूमिलेशंस किया जा रहा है या उनको ये भी खतरा है कि उनकी जान भी जा सकती है, तो क्या उन्हें कोई प्रोटेक्शन कोर्ट के द्वारा या पुलिस के द्वारा मिल सकता है या नहीं? इस मूड क्वेश्चन को आंसर किया है honourable Punjab and Haryana high court ने एक इम्पॉर्टेंट जजमेंट में, जिसका नाम है आर बनाम state of Haryana. Judgement pronounce हुआ है 7 मई 2022 को। जब जजमेंट को पढ़ा गया तो सबसे अच्छी बात यह लगी कि कोर्ट ने अपने जजमेंट के शुरू के दो पैराग्राफ में यह क्लियर कर दिया कि ऐसे रिलेशनशिप को क्यों प्रोटेक्शन दिया जाना चाहिए। साथियों, ओपनिंग लाइंस क्या है? Fearing for their life and liberty at the hand of private respondent, the petitioners who claim to be in live in relationship despite the male being previously married against the wishes of private respondent and such marriage in subsistence have come up before this court seeking protection through the state by invoking their fundamental rights of life guaranteed under Article 21 of Constitution of India, seeking direction to state to protect them. अब ये जो लाइन मैंने अभी अर्ज करी है उससे ये क्लियर हो रहा है कि ये मामला जो है बटा हुआ है चार हिस्सों में, क्योंकि जो कपल हैं ये मूव हुए हैं बिफोर ऑनरेबल हाई कोर्ट और इनका कहना यह है कि आर्टिकल 21 संविधान का हमें राइट टू लाइफ और लिबर्टी जो है प्रोवाइड करता है, और ये लिबर्टीज़ जो हैं जो कि फंडामेंटल राइट है उन्हें केवल कानून ही छीन सकता है। कोई प्राइवेट पर्सन अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए इन लिबर्टीज़ को या इन फ्रीडम्स के साथ इंटरफेयर नहीं कर सकता। और चूंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जो है संवैधानिक कोर्ट है, तो हमें आर्टिकल 226 संविधान के तहत जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाए। तो पहला जो कंसेप्ट है यहाँ पर ये दिखाई देता है। नंबर 2, उन्हें खतरा किससे है? अपने ही लोगों से जिनको उन्होंने पक्षकार बनाया है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि उन्हें ये भी खतरा है कि अगर प्रोटेक्शन नहीं दिया गया तो ये लोग जो है जान से मार देंगे, जिस कारण प्रोटेक्शन जो है ज़रूरी है। और उनका जो बेसिक टारगेट है वो है स्टेट। आप सब जानते हैं कि in India we are having rule of democracy, और रूल ऑफ डेमोक्रेसी का जो बेसिस है वो है रूल ऑफ लॉ। तो स्टेट की ये जिम्मेदारी है कि जो इंडिविजुअल है उनको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करे, बट स्टेट और उसकी एजेंसी जब फेलियर होती है तब पक्षकार का ये अधिकार है कि वो कंसर्न कोर्ट में जाके अपने राइट्स की जो है मांग कर सके।
और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जो मेल है ये प्रीवियसली मैरिड है और जो ये जो महिला है इसके साथ इस संबंधों में है और इन संबंधों पर ना तो सोसाइटी और ना ही प्राइवेट रेस्पोंडेंट मीन्स जो उनके घर वाले हैं मोहर लगाने को उतारू हैं, जिस कारण उनको लगा भाई जान से मार देंगे या हमारी जो है हत्या कर सकते हैं, जिस कारण इन्होंने प्रोटेक्शन के लिए जो है कोर्ट में जो है प्रोसीड किया. यहाँ पर नोटिस जो है सर्व हुए कंसर्न स्टेट को और कंसर्न रिस्पोंडेंट को. The times are changing fast, कि समय जो है बदल रहा है बहुत तेज़ी से. Even in those lands that were left behind and stuck with the old conservative social criterias. तो कोर्ट ने क्या लिखा कि हम लोग गवर्न है संवैधानिक मैंडेट से, ना कि सोशल मैंडेट से. सोसाइटी ग्रो कर रही है तो जो ऑर्थोडॉक्स पैटर्न है सोसाइटी का उससे हमें बाहर निकलना होगा, जो मॉरलिटी के स्ट्रिंग्स हैं उनसे बाहर निकलना होगा और रिक्वायरमेंट क्या है लॉ की उसको देखना होगा. तो जो इनहेरेंट रिक्वायरमेंट है लॉ की वो है right to life and liberty, जो कि इनबिल्ट है आर्टिकल 21 संविधान के तहत, और स्टेट की ये ड्यूटी है to protect the life and liberty of the concern individual. तो ये पैरा जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है. इसके अलावा कोर्ट ने मोहम्मद आरिफ बनाम registrar supreme court of India का एक महत्वपूर्ण जजमेंट है 2014 वॉल्यूम 9 SCC page 737 इसका जो है साइटेशन है. इसमें कोर्ट ने क्या हेल्ड किया, as the determination of this case has to do with the fundamental rights to life, which among all fundamental rights is the most required thing to the all human beings. We need to be in the era of Article 21 of the Constitution of India. And Article 21 emphasizes on the right to life and liberty, and no one can take it except by the procedure established by the law. तो कुल मिला के कोर्ट ने कहा कि हम रूल ऑफ लॉ में हैं और उसकी जो बुनियाद है वो टिकी हुई है आर्टिकल 21 के ऊपर. अगर आर्टिकल 21 है तो हम राइट टू लाइफ की बात करेंगे, हम राइट टू लिबर्टी की बात करेंगे और इन प्रोटोकॉल्स को केवल कानून ही ले सकता है, बट वो प्रक्रिया भी ड्यू होनी चाहिए, अनड्यू नहीं होनी चाहिए. और जो ये आर्टिकल है ये बेस्ड है कई मैक्सिम्स के ऊपर और कई बेसिक प्रिंसिपल्स के ऊपर, पर सबसे बड़ा एम्फेसाइज किया है इस आर्टिकल का कि कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति की राइट टू लाइफ और लिबर्टी में इंटरफेयर नहीं कर सकता जब तक उसका एक्शन लॉफुली जो है जस्टिफाइड ना हो. यहाँ पर कोर्ट ने क्या लिखा पैरा नंबर 5 के अंदर, if the allegation of the apprehension of threat to their life turn to be true, अगर ये आरोप सत्य साबित हो गए तो इनको होगा इररिपेरेबल लॉस, क्योंकि एक बार अगर मृत्यु हो गई तो वापस से इनको जीवनदान नहीं दिया जा सकता. This court is not adjudicating the validity of relationship. Court का कोई कंसर्न नहीं है कि रिलेशनशिप वैलिड है या नहीं है, पर कोर्ट ने कहा कि ये फंडामेंटल ड्यूटी है स्टेट की to protect the life of its subject. यहाँ पर जो फैक्ट है, सर्कमस्टेंसेस हैं, तो कोर्ट ने कहा कि हम डायरेक्शन देते हैं कंसर्न एसपी को, कंसर्न एसएचओ को, कि जिनके जुरिडिक्शन में रहते हैं, कि इन व्यक्तियों को मीन्स इस कपल को अप्रोप्रिएट प्रोटेक्शन जो है प्रोवाइड करें, और यदि प्रोटेक्शन रिक्वायर्ड नहीं हो और इस बात का सर्टिफिकेशन नोट ये लिख के देते हैं तो उसको डिसकंटिन्यू भी किया जा सकता है.
तो कुल मिला के ये जजमेंट जो है हमें सिखाता है पांच बातें। सबसे पहली बात, married man versus unmarried women. अगर इनके बीच रिलेशनशिप है और वो relationship live in relationship category में आता है तो इसको कानूनन प्रोटेक्शन दिया जा सकता है। Number 2, live in relationship का जब भी कोर्ट कोई क्वेश्चन या इशू तय करेगा तो वहाँ पर पक्षकारों के रिलेशनशिप की लीगलिटी क्या है उसको तय नहीं कर सकता। Number 3, court section 5, section 12, section 13, section 17 Hindu marriage act के प्रोटोकॉल पर टिप्पणी नहीं कर सकता। चौथी इंपॉर्टेंट बात कि ये जो रिलेशनशिप है ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्रोटेक्टेड है by article 21 of constitution of India. और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि राइट टू लाइफ और लिबर्टी जो है किसी व्यक्ति का फंडामेंटल राइट है, उसको कोई भी नहीं छीन सकता। अगर वो उसको छीनने की कोशिश कर रहा है तो उस सिनेरियो में उस कंसर्न व्यक्ति के विरुद्ध भी प्रोटेक्शन के ऑर्डर लिए जा सकते हैं। और पांचवी बात कि स्टेट जो है उसकी ये ड्यूटी है कि जो उसके सब्जेक्ट्स हैं उनको प्रॉपर प्रोटेक्शन जो है प्रोवाइड करे। अगर स्टेट की मशीनरी फेल होती है तो वहाँ पर कोर्ट आर्टिकल 226 संविधान के तहत जो है वो इंटरवीन कर सकती है। तो जब भी इस तरह के मैटर होते हैं मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि सबसे पहले आप नोटिस दो लड़की के घर वालों को। नंबर 2, या जो कंसर्न स्टेट है या जो कंसर्न एसपी है उनको भी नोटिस सर्व कर दो। अगर उसके बावजूद भी प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा है, लगातार आपको लाइफ थ्रेट्स मिल रही है, एविडेंस अगर आपके पास अवेलेबल हैं तो आप डायरेक्टली जो है मूव कर सकते हो हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के अंदर for the protection of the rights. तो कुल मिला के ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां पर हमने केस स्टडी में जाना कि क्या कोई married man किसी महिला के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रह सकता है या नहीं रह सकता। तो कुल मिला के साथियों ये जो सीरीज़ है इसमें कई टॉपिक्स को जो है रिकॉर्ड किया गया है, तो आप एक एक पार्ट को जो है देखिएगा ताकि इस बारे में आपको एफिशिएंट नॉलेज जो है मिल सके, ताकि आपके राइट्स जो है वो अफेक्ट नहीं हो और बिना डरे आपके जो राइट्स कानून में है उसको आप इन्फोर्स भी कर सकें। तो साथियों जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम, जय बालाजी की।